Hello viewers, मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त स्नेहल राय और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करती हूं इस शो में, जहां है नॉलेज, पॉजिटिविटी, अवेयरनेस। जी हां, इस शो का नाम है होम्योपैथी अनहोनी पैथी। वेल दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक के बारे में जो कि ना सिर्फ इंडिया में कॉमन है, I think पूरे वर्ल्ड में कॉमन है। ये जो दर्द है, ये जो बीमारी है, ये हर इंसान को कुछ पलों के लिए होती है, कुछ हफ्तों के लिए, कुछ महीनों के लिए, इनफैक्ट किसी किसी को तो साल भर रहती है। ये कौन सी बीमारी है? वेल, इसे हम कहते हैं हेड एक, यानी कि सर का दर्द। क्या इस सर के दर्द का इलाज होम्योपैथी में है? अगर है तो जानते हैं खुद एक्सपर्ट से। Well, he is none other than Professor Doctor Anwar Amir Ansari ji.
Professor doctor Anwar Amir Ansari एक समर्पित टीचर और पेशेंट्स के चहेते हैं, जिन्होंने अपने तीस सालों के अनुभव द्वारा क्लासिकल होम्योपैथी और मॉडर्न कॉन्सेप्ट को कोलैबोरेट किया और अपनी रेवोल्यूशनरी रिसर्च से ईजाद किया ट्रीटमेंट का बायोसाइकोसोशल मॉडल, जिसकी हेल्प से आज इनऑपरेबल और लास्ट स्टेज cancer सहित कई जटिल बीमारियों से जूझ रहे लोगों को नया जीवन मिला है। अपनी अद्भुत रिसर्च के लिए इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेज में सम्मानित डॉक्टर अंसारी को अब तक अनेक अवार्ड से नवाजा गया है। डॉक्टर अंसारी का एक ही मिशन है, खतरनाक बीमारियों के आतंक को चुनौती देना और लोगों को एक सफल इलाज उपलब्ध कराकर उन्हें स्वस्थ, खुशहाल जीवन देना।
नमस्कार डॉक्टर अनवर साहब, तहे दिल से आपका स्वागत है इस शो में।
Thank you.
Well well, दोस्तों, अगर आपको भी सर के दर्द का प्रॉब्लम है या आपके परिजनों में किसी को है तो आप डॉक्टर अनवर साहब से खुद डायरेक्टली संपर्क कर सकते हैं। इस शो के दौरान लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर नंबर फ्लैश हो रहे हैं, आप उस नंबर पर कांटेक्ट कीजिए और बात कीजिए डॉक्टर अनवर जी से। और इस शो के बाद भी अगर आप करना चाहें तो डॉक्टर अनवर साहब और उनकी पूरी टीम हमेशा आपकी सेवा में तत्पर है, सो देर मत कीजिए। वेल, इसी के साथ डॉक्टर साहब, सर का दर्द कहने में तो बहुत छोटी चीज़ लगता है, लेकिन वाकई में जिसे होता है उसे पता है कि कितना दर्द उन्हें होता है और कितने दर्द का सामना करना पड़ता है। मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि सर का दर्द क्या एक ही प्रकार का होता है कि इसमें भी अलग अलग तरीके, अलग अलग किस्म के ये पेन पाए जाते हैं?
सर का दर्द ये सबसे कॉमन वर्ड है बीमारियों के ताल्लुक से। कभी कोई परेशानी भी हमको तो हम बोले क्या सर का दर्द हमारे पीछे लगे,
एब्सोल्युटली
कोई परेशान करता है तो बोले क्या सर दर्द लगता है।
जी,
तो सर दर्द जो मेंटल लेवल से लेकर फिजिकल लेवल तक का सब जगह पर सर का दर्द है।
सही।
और सर का दर्द के अलग अलग प्रकार होते हैं, एक प्रकार का नहीं। खाली पेन एक कॉमन फैक्टर है जो दिक्कत आता है, लेकिन उसके अलग अलग किस्म होते हैं, अलग अलग वजह होते हैं।
रीजंस अलग अलग होते हैं।
जी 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 तीन मेन कैटेगरीज क्लासिफिकेशन इसमें होता है।
हम्म हम्म हम्म
एक तो होता है प्राइमरी। प्राइमरी वो होता है जो बजाते खुद because of the head you have you have a headache.
यानी वो हेडेक ही है, कोई चीज़ के, की वजह से सेकेंडरी नहीं है।
ओके।
सेकेंडरी वो होता है जाके कॉज कुछ और है, उसके बाद में आपको ये हुआ। तो प्राइमरी में migrain हो गया जो खुद एक हेडेक है, मतलब ओरिजिनल हेडेक है, फिर टेंशन headaches है और क्लस्टर headaches, ये तीन क्लासिफिकेशन होगी। हम क्या है आगे बताएंगे आहिस्ते आहिस्ते। उसके बाद सेकेंडरी के अंदर, सेकेंडरी में कहीं ना कोई पहले प्राइमरी कोई प्रॉब्लम है, फॉर एग्जांपल साइनस का जिसको इन्फेक्शन अगर होता है आमतौर पे, उसकी वजह से भी दर्द होता है, तो वो सेकेंडरी कॉज में आता है, क्योंकि प्राइमरी पहले उसको साइनस का इन्फेक्शन है, साइनस का प्रॉब्लम है, वहाँ पर सूजन है, उसके बाद हेडेक है।
जी जी जी, हाँ
हमारे सर के जो स्काल्प के अंदर जो ब्रेन का कवरिंग होता है मेनिंजिस, उसमें अगर इन्फेक्शन अगर होता है या सूजन आती है तो उसके वजह से जो हेडेक होता है तो वो भी सेकेंडरी में आता है। तो अंदर जो हमारे दिमाग के अंदर जो स्ट्रक्चर्स है उसके अंदर प्रॉब्लम हो सकता है, या तो वो वैस्कुलर हो सकता है, उसमें अगर सर्कुलेशन में कोई प्रॉब्लम अगर उसमें होता है, या ए वैस्कुलर जिसके ब्रेन ट्यूमर अगर है उसकी वजह से हेडेक है तो वो सेकेंडरी कॉज के अंदर कि पहले ब्रेन ट्यूमर है उसके वजह से प्रॉब्लम आ रहा है। और इसी तरह से अगर समझो आ, हमारे आर्टरीज़ में, ब्रेन के आर्टरीज़ में, वेन्स में कोई प्रॉब्लम है, वहाँ पर कोई कैवर्नस एंजियोमा है, वहाँ पर कोई सूजन है, या हमारे ब्लड वेसल्स में कोई प्रॉब्लम अगर है तो उसकी वजह से भी ये हो सकता है। कोई मालफॉर्मेशन है, आर्टेरियोवेनस मालफॉर्मेशन, उसकी वजह से भी हेडेक हो सकता है। ये सेकेंडरी कॉजेज हो गए। जी
ये हम ऐसी बात जारी रखेंगे, लेकिन बहुत सारे कॉलर्स आपसे जुड़ना चाहते हैं, अगर आपकी इजाज़त हो तो आज का पहला कॉल मैं लेना चाहूँगी। जी हेलो,
हेलो।
नमस्कार, होम्योपैथी Unhonipathy में आपका स्वागत है। क्या मैं जान सकती हूँ आपका नाम क्या है और आप कहाँ से बोल रहे हैं?
जी, मैं महेश पंडित बात कर रहा हूँ मैम, अ, लोनी दिल्ली से।
जी महेश जी, अभी अगला आवाज़ जो आप सुनेंगे वो डॉक्टर अनवर साहब का होगा, आप उनसे अपना सवाल पूछ सकते हैं।
जी जी।
जी फरमाइए, क्या खिदमत करूँ आपकी?
जी अ, नमस्कार डॉक्टर साहब।
जी नमस्कार।
अ, डॉक्टर साहब एक्चुअली मैं इधर कुछ दिनों से मैं नोटिस कर रहा हूँ कि मेरे सिर में बहुत ज़्यादा दर्द होता है।
जी जी।
और अचानक से दर्द होगा और फिर अ, जब तक कि कोई थोड़ा सा उसको दबा ना दे तब तक वो ठीक नहीं होता।
जी जी।
और ये सिर में भी मतलब बीच के हिस्से में नहीं, अ, ये जो दोनों किनारे होते हैं ना उसमें बहुत तेज दर्द होता है।
अच्छा अच्छा,
तो इसके लिए डॉक्टर साहब अगर आप कुछ इलाज बता सकें।
कब से दर्द हो रहा है आपको ये?
आ, ये करीब ये अभी तो पहले इधर ही शुरू हुआ है, मतलब तीन चार महीना हुआ होगा, तीन चार महीने से हर थोड़े थोड़े दिनों के गैप पे होता है ये।
क्या कुछ ऐसा है कि फिक्स टाइम पर होता है कुछ इस किस्म का दर्द, या कुछ फिक्स कुछ काम करने स्पेसिफिक वजह से काम करने से?
हाँ। हाँ, ज्यादातर ज्यादातर रात के टाइम में ही होता है। हाँ जी।
जो आपने जो डिस्क्रिप्शन दिया है, तो मैंने जो प्राइमरी कॉज मैंने बताया, जैसे आपको प्राइमरी कॉज के अंदर तीन मुख्य कारण होते हैं हेडेक के, एक migrain होता है, एक क्लस्टर हेडेक होता है और एक टेंशन हेडेक होता है।
तो प्रोबेबली आपका जो ये जो केस जो है वो टेंशन हेडेक के ताल्लुक से हो, क्योंकि आपने बताया कि यहाँ पर साइड के अंदर जो है यहाँ पर तनाव आता है इस किस्म से, यहाँ पर साइड्स में बताया ना आपने।
जी। जी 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 जी।
तो ये जो है जब आप जब स्ट्रेस, क्या आप कुछ स्ट्रेस में हैं कुछ कुछ दिनों से?
हाँ, थोड़ा ऑफिस में तो रहता है स्ट्रेसफुल एनवायरनमेंट।
जी जी देखिए, migrain में क्या होता है, migrain के अंदर आम तौर के ऊपर सर्कुलेशन में प्रॉब्लम होता है और उल्टी करने के बाद में ये इसको आराम मिलता है। आपने बताया कि आपको प्रेशर से आराम मिलता है, तो प्रोबेबली, और ये जो कॉज आपने बताया तो हो सकता है आपका टेंशन हेडेक है, क्योंकि ये टेंशन हेडेक जो है कुछ अरसे तक रहता है और मसल्स में स्पाज्म की वजह से अगर स्काल्प के मसल स्पाज्म में जाते हैं तो उस किस्म से आप पेन होता है। तो मोस्टली जो आपका जो कॉज है ये प्राइमरी कॉज है टेंशन की वजह से, तो आपको जो स्ट्रेस जो फैक्टर है उसको वर्क करना पड़ेगा, टेंशन क्या चीज़ का आपको एनालाइज करना पड़ेगा और आपको कैसे एडेप्ट करें टेंशन को वो देखना पड़ेगा। कुछ दवाइयाँ दवाइयाँ होती हैं आपको जो हेल्प कर सकती हैं। आप अगर हमसे कांटेक्ट करेंगे, राब्ता करेंगे हमारी टीम से, तो आपको पूरा समझेगी आपका केस क्या है क्या नहीं है, उसके हिसाब से प्रोफाइल समझने के बाद में आपको कुछ अच्छी मशवरा देंगे क्या करना है क्या नहीं करना है। बहरहाल आपकी जो हिस्ट्री लेके लेने के बाद में कुछ हम कंक्लूजन करेंगे, पहुँचेंगे और बेसिक टेस्ट होते पहले हम वो करेंगे। हमको बहुत ज़्यादा आगे के बाद बहुत सीवियर किस्म की बीमारी है ऐसा नहीं सोचना है, पहले जो कॉमन चीज़ें हैं उसको रूल आउट करने के बाद में आगे बढ़ेंगे। तो आप कांटेक्ट कीजिए हमसे, वहाँ पे हमारी टीम से कांटेक्ट कीजिए, वो आपकी पूरी मदद करेगी इसके अंदर।
जी जी।
Thank you so much Mahesh ji for calling us.
Ji ji, thank you madam.
Well दोस्तों, जैसे अभी महेश जी ने हमसे बात की और डॉक्टर अनवर साहब से अपने सारे प्रॉब्लम्स का हल जानने की कोशिश की, वैसे ही आप भी कर सकते हैं। अगर आपके भी ज़िंदगी में सर का दर्द दाखिल हो चुका है या कोई और बीमारी दाखिल हो चुकी है या आपको कोई सिम्टम्स दिखाई दे रहे हैं जो नॉर्मल नहीं है, आप अभी के अभी विदाउट वेस्टिंग टाइम कॉल कर सकते हैं। डॉक्टर अनवर साहब आपके सारे सवालों के जवाब दे सकते हैं। इनफैक्ट अगर शो के दौरान हमारे जो नंबर्स हैं वो बिजी आते हैं तो शो के बाद भी आप संपर्क कर सकते हैं। डॉक्टर अनवर साहब और उनकी पूरी टीम हमेशा आपकी सेवा में तत्पर है, सो देर मत कीजिए। नंबर्स आपके टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहे हैं। वेल डॉक्टर साहब, इसी के साथ आ, मैं फिर से एक बार पूछना चाहूँगी आपसे कि आपने अभी जो भी बातें कही है हेडेक के लिए कि आ, ये ये किस्म के होते हैं, बट मेरा एक आ, सवाल था जो मैं खुद जिस कश्मकश में हूँ एक्चुअली, क्या आँखों का और सर के दर्द का कोई आ, लेना देना है? आई I mean mean, कोई कनेक्शन है? क्योंकि मेरा अपना ये एक ख्यालात है कि आ, जब मुझे आंखों का चश्मा लगेगा तो शायद वो सर के दर्द से लगेगा या वाइजा वर्सा कुछ होगा। So is that true?
जी सही है, सिर्फ आँख का नहीं है, हेडेक का ताल्लुक आँख से भी हो सकता है, नाक से भी हो सकता है, कान से भी हो सकता है, और अंदर जो हमारे हेड की जो कवरिंग्स है उससे भी हो सकता है। बहरहाल ये जो बात सही है कि आमतौर पे आँखों का जो प्रॉब्लम जो होता है, जैसे कि चश्मे का, आँखों का नंबर बढ़ गया तो उसके वजह से एकोमोडेशन में प्रॉब्लम होता है हमको देखने में, हम स्ट्रेस ज़्यादा करते हैं कोई अल्फाज पढ़ने में, कोई वर्ड्स पढ़ने में, तो चश्मा अगर नहीं, अगर एकोमोडेशन में प्रॉब्लम है आँखों के उसमें, तो उसकी वजह से हेडेक हो सकता है, कॉमन है ये।
जी,
एक और आँख की वजह से जो कॉमन कॉज है हेडेक का और जिसका होम्योपैथी में बेहतरीन ट्रीटमेंट है, वो है ग्लाउकोमा।
ग्लोकोमा।
ग्लाउकोमा एक ऐसी बीमारी है आँखों की जहाँ पर आँख, जिसे हम बोलते हैं काला मोतिया, जहाँ पर पानी भरता है, प्रेशर उसका बढ़ता है, उसके वजह से बहुत सीवियर किस्म का हेडेक होता है।
ओह
तो हाँ, आँख का ताल्लुक बिल्कुल है। हेडेक अगर किसी को है तो उसकी आँखों को जांच करना चाहिए, क्या उसमें नंबर का कोई इश्यू तो नहीं है या उसको ग्लाउकोमा तो नहीं है। ये एक रीज़न हो सकता है कि आँख का।
हम्म हम्म जी।
जी
और डॉक्टर अनवर साहब, इसी के साथ फिर से एक बार एक कॉलर हमसे जुड़ना चाहते हैं, आपसे सवाल पूछना चाहते हैं, तो लेते हैं आज का अगला कॉल।
जी
हेलो, नमस्कार, homeopathy Unhonipathy में आपका स्वागत है।
हेलो।
क्या मैं जान सकती हूँ आपका नाम क्या है और आप कहाँ से बोल रहे हैं?
जी, मैं रुशना बात कर रही हूँ दिल्ली से।
कृष्णा जी, अभी मैं आपकी बात करवाने जा रही हूँ डॉक्टर अनवर साहब के साथ, आप अपना सवाल उनसे पूछ सकती हैं।
जी।
जी फरमाइए रुशना जी।
मुझे पी सी ओ डी के बारे में आपसे जानकारी चाहिए थी।
जी जी पूछिए।
अ, अ, मुझे दो साल से पी सी ओ डी का प्रॉब्लम है। मैंने काफ़ी एलोपैथिक ट्रीटमेंट लिया है, बट जब तक कि मैं मेडिसिन लेती हूँ ठीक रहती हूँ, उसके बाद से फिर मुझे वही प्रॉब्लम हो जाती है। अ, तो इसका इलाज होम्योपैथ में है कि नहीं है, मुझे ये जानना था।
अच्छा, तो पी सी ओ डी है तो आपने क्या सोनोग्राफी कराया है जिससे मालूम पड़ा पी सी ओ डी है?
जी हाँ, सोनोग्राफी में आ, मुझे पी सी ओ डी का प्रॉब्लम बताया गया है।
हार्मोन टेस्ट किया है?
जी।
आमतौर पर ऐसा होता है पी सी ओ डी में जो मेन जो सिम्टम होता है, जो होता है जो माहवारी की शिकायत है, मतलब माहवारी आती नहीं है या लेट आती है, इस किस्म की शिकायत होती है, और भी बहुत सारी साथ में सिम्टम्स होते हैं।
जी। जी।
आ, क्या आपका वज़न बढ़ा हुआ है?
हाँ, वज़न मेरा है अभी तो फ़िलहाल मेरा सिक्सटी फोर मेरा वेट है।
जी जी अच्छा, तो इन दिनों में वज़न बढ़ा है आपका कुछ अरसे में?
जी। हाँ, इन दोनों में कुछ मेरा लगभग एक से दो किलो मेरा वज़न बढ़ा है।
होम्योपैथी में बहुत सरल इलाज है, हालांकि मुश्किल है, दवाइयाँ सरल इसकी है, लेकिन चूंकि आपका जो मामला शुरू शुरू का है तो उम्मीद है कि आपका जो ये मसला जल्द ठीक हो सकता है। हम कुछ चीज़ें बताएंगे आपको, कुछ आपका हिस्ट्री लेने के बाद में कुछ दवाइयाँ बताएंगे। आप हमारे आ, टीम से कांटेक्ट कीजिए, हमारे नंबर्स पे कांटेक्ट कीजिए। मसला तब हल होगा कि हम आपको आपकी प्रोफाइलिंग करने के बाद में ऐसी जो दवा दी जाए ताकि नेचुरल तौर के ऊपर जो हार्मोनल बैलेंस मेंटेन हो जाए। जो इम्बैलेंस अभी आपका चल रहा है वो बैलेंस मेंटेन हो जाए।
जी
क्या कॉज है उसका, साइकोलॉजिकल कॉज क्या है, हाइपोथैलेमस पे कॉज क्या है, वहाँ से हाइपोथैलेमस से हार्मोन जो लिबरेट होते हैं वहाँ पर क्या असर पड़ा है और वहाँ से फिर आपके ओवरीज के ऊपर क्या असर हुआ है, ये सब देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। उसके हिसाब से जब दवा दी जाएगी तो आपका सिर्फ ना सिर्फ महीना माहवारी ठीक ठाक हो जाएगी, बल्कि जो फॉलिकल्स जो अंदर जमते हैं, जो पैदा होते हैं और पी सी ओ डी के अंदर जो आपकी ओवरीज में जो फॉलिकल्स होंगे, सोनोग्राफी में आपने देखा होगा, तो वो भी क्लियर हो सकते हैं और आप नॉर्मल ज़िंदगी जी सकते हैं।
जी
होम्योपैथी का आप सहारा लीजिए और हमारे टीम से आप कांटेक्ट कीजिए।
जी शुक्रिया डॉक्टर साहब, मुझे उसके लिए एक नई उम्मीद मिली है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया doctor।
Thank you.
Thank you so much for calling us. अगर आपके भी ज़िंदगी में सर का दर्द दाखिल हो चुका है या कोई और बीमारी दाखिल हो चुकी है या आपको कोई सिम्टम्स दिखाई दे रहे हैं जो नॉर्मल नहीं है, आप अभी के अभी विदाउट वेस्टिंग टाइम कॉल कर सकते हैं। डॉक्टर अनवर साहब आपके सारे सवालों के जवाब दे सकते हैं। इनफैक्ट अगर शो के दौरान हमारे जो नंबर्स हैं वो बिजी आते हैं तो शो के बाद भी आप संपर्क कर सकते हैं। डॉक्टर अनवर साहब और उनकी पूरी टीम हमेशा आपकी सेवा में तत्पर है, सो देर मत कीजिए। नंबर्स आपके टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहे हैं। वेल डॉक्टर अनवर साहब, आपके पास में एक बहुत ही छोटा सा शहजादा, एक नन्हा सा बच्चा कुछ समय पहले आया था एक बहुत ही गंभीर बीमारी के साथ, और आज वो एक वाकई में खुशनुमा ज़िंदगी जी रहा है। उसकी सक्सेस स्टोरी सुनते हैं उसी के पापा की ज़ुबानी। तो अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं अपने सारे दर्शकों के साथ वो कहानी शेयर करना चाहती हूँ।
प्लीज़.
जी
मेरा नाम हैदर अली है, भांडुप से हूँ मैं। मेरे बच्चे के दिल में तीन महीने का तो होल था। हम लोग गए मोलन में बड़ा हॉस्पिटल में दिखाने के लिए, तो उन लोग पैसा मांगे दो लाख रुपया, तो मेरे पास तो पैसा नहीं था, फिर भी जो जुगाड़ करके हम लोग एग्री करे, लेकिन निराश हो गए कि बच्चा नहीं बचेगा। आस पास को भी बोले कि ऑपरेशन कराने के लिए नहीं बचेगा बच्चा। उसके बाद हम लोग निराश होकर चले आए घर पे। फिर एक बाजू में खान डॉक्टर नाम के हैं, वो एड्रेस दिए अनवर डॉक्टर को, तो वहाँ पे हम लोग गए हुए। उसके बाद दिखाए तो डॉक्टर चेक करे तो उसके बाद दवा भी दिए। करीब दो साल तक हम लोग दवा कराए बगैर ऑपरेशन का। ये बच्चे का मतलब बहुत बड़ा सुराख था, वो सही हो गया। बाकी ये अनवर डॉक्टर का बहुत बहुत शुक्रिया है।
वेल डॉक्टर साहब, वाकई में दिल को छूने वाली कहानी है ये। मैं आपसे एक बात पूछना चाहूँगी कि एग्जैक्टली ये पूरा जो जर्नी था इस नन्हे से बच्चे का, इसके साथ साथ आपकी भी जर्नी थी, तो ये कैसी थी, किन मुश्किलों का सामना आपको करना पड़ा था एज डॉक्टर?
देखिए सुनील जी, ये बड़ा चैलेंजिंग केस था।
जी।
ये बच्चा तीन महीने का था जब मेरे पास में आया था, दो हज़ार तेरह में शायद, गालिबन तेरह या चौदह में, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, मत शायद तेरह में।
तो ये बच्चे को वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट था, वी एस डी से हम कहते हैं। हार्ट के अंदर जो चार चेम्बर्स होते हैं, वो चेम्बर चार खाने होते हैं और हर खाने के बीच के अंदर एक सेप्टम होता है, एक दीवार होती है जो कि नॉर्मल तौर के ऊपर यहाँ से वहाँ ब्लड नहीं जाता है। लेकिन इसकी जो दीवार के बीच में खड्डा था, बड़ा होल था, जिसके वजह से ऑक्सीजन वाला ब्लड और गंदा ब्लड दोनों मिक्स होते थे। तो ये प्रॉब्लम था उसका, वो सेप्टल सेप्टल डिफेक्ट होने की वजह से। अभी वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट है, ये जो एक सर्जिकल कंडीशन है। ये बच्चा हमारे पास में आया तो बहुत सर्दी, खांसी, बुखार, गास्पिंग, सांस नहीं ले सकता था, इस किस्म से आया था। और ये बच्चा और डॉक्टर्स को दिखा कर आया था, स्पेशलिस्ट लोगों को, हार्ट के स्पेशलिस्ट को बड़े बड़े अस्पतालों में दिखाया था। और सब ने ये कहा था कि भाई इसका जो ऑपरेशन करना पड़ेगा, इतना इतना पैसा लगेगा, ये गरीब लोग हैं। लेकिन उसके बावजूद उसके पिताजी ने हिम्मत की, बोला कि अच्छा मैं पैसे का बंदोबस्त कर लूँगा, मेरे बच्चे के चांसेस क्या है। तो उन्होंने बोला कि बहुत क्रिटिकल कंडीशन है, हम कुछ कह नहीं सकते इसके बारे में। वो तो माँ बाप ने सोचा कि हमारा बच्चा हाथ से गया, इसी हिसाब से आए थे। लेकिन हमने कुछ दवाएं दी, अल्लाह का शुक्र है कि दवाई के बाद में हमारी प्रिस्क्रिप्शन जो सही थी वो उसको रिस्पॉन्स उसको आते कि एक्यूट कंडीशन कि हमने बाहर निकाला उसको, उसकी सांस और जो आ, बाकी जो शिकायतें थी एक्यूट कवर हो गई, निमोनिया कवर हो गया, रिजॉल्व हो गया। उसके बाद में आ, जब ठीक होने के बाद में हम जो दूसरी दवाई जो दी over a period of time, उसके बाद में चार महीने पे छः महीने के ऊपर हमने उसका टू डी को रिपीट कराते गए, तो माँ हमने देखा कि उसमें इम्प्रूवमेंट आ रहा है। और फिर बाद में कुछ दो साल के ट्रीटमेंट के बाद में हमने ये देखा कि पूरा जो वी एस डी था वो इतना बड़ा होल था कि मतलब इम्पॉसिबल था कि भाई बंद हो सके। लेकिन हमने ये देखा कि नेचुरल तौर के ऊपर कैसा वो होल बंद हो गया कि जब ये बच्चे बच्चे का बाप माँ बाप जाके वो डॉक्टर को दिखाते हैं कि भाई देखो आपने तो बोला था कि ऑपरेशन के लिए, तो एकदम अचंभे में पड़ जाते हैं कि ये कैसे हो गया, होम्योपैथी से ऐसा होता है क्या? आमतौर पर बहुत कहा जाता है कि होम्योपैथी से कुछ होता नहीं है, no effect no side effect. ये एक धारणा है जो बिल्कुल गलत है। अगर आपको होम्योपैथी सही मिलती है तो ऐसा भी हो सकता है, और नहीं अगर मिलेगी तो वैसा जैसा होता है आप जैसा सोचते हैं वैसा हो सकता है। तो आपको ज़रूरी है कि होम्योपैथी क्या है समझें। जो मार्केट में आमतौर पे आपको अच्छी होम्योपैथी मिलती है कि नहीं वो देखें आप। आपका चयन जो होम्योपैथी के लिए आपका प्रैक्टिशनर अच्छा होना चाहिए, क्लासिकल होना चाहिए, और उसको उसका स्किल ऐसा होना चाहिए कि आपके केस को समझे और उसको उसके हिसाब से ट्रीटमेंट के करे। तो ऐसे ऐसे केस जैसे अभी आपने देखा है उस किस्म से केस हासिल हो सकते हैं। कोई दो साल के बाद में हमने जब वापस से टू डी कराया तो होल बिल्कुल बंद हो चुका नॉर्मली। तो आप अपनी ज़िंदगी में होम्योपैथी अपनाइए, ना सिर्फ क्योर क्योर के लिए जो बीमारी का है, लेकिन प्रिवेंशन के लिए भी। बहुत सारी बीमारियों में प्रिवेंटिव एस्पेक्ट होम्योपैथी का है। और हमारे देश में जो जो सिचुएशन है उसके लिए होम्योपैथी बहुत एप्ट है।
तो मेरी गुजारिश है कि होम्योपैथी का दामन पकड़िए और सेहतमंद ज़िंदगी आप पाइए।
Thank you so much Anwar साहब, आपने वाकई में आज हमें बहुत सारी लॉजिकल बातें बताई है हेडेक के लिए और I am sure मैं और मेरे सारे दर्शक बहुत कुछ सीखे आज, और आपका कीमती समय आज आपने हमें दिया, उसके लिए तहे दिल से एक बार फिर से शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। Thank you.
Thank you so much. Thank you दर्शक।
Well दोस्तों, अगर अभी भी आपके जहन में कोई सवाल है हेडेक से रिलेटेड या किसी भी बीमारी से रिलेटेड, आप डॉक्टर अनवर साहब से सलाह लेना चाहते हैं तो आप डॉक्टर अनवर साहब या उनकी पूरी टीम से संपर्क कर सकते हैं। हमारा पता है।
हमारा पता है doctor Anwar Amir's curative homeopathy, twenty nine by thirty, Patel Arcade, first floor, K D tower, two thirty three by two thirty four, Bellasis road, Mumbai central four zero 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 eight. हमारे फोन नंबर्स हैं zero double two two three double zero four seven five seven, zero double two two three double zero five seven five seven और double nine three zero nine five zero seven five zero. हमारी ईमेल आईडी है D R Anwar Aamir at Gmail dot com. हमारी वेबसाइट है W W W dot D R Anwar Aamir dot com.
Well इसी के साथ दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त स्नेहल राय। चाहूंगी आप सभी से लेना इजाज़त। इसी शो में दोबारा आपसे मुलाकात होगी जिसका नाम है होम्योपैथी अनहोनी पैथी, एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, क्योंकि सेहत है तो सब कुछ है।